हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हमारा English का चैप्टर 1.2 करेंगे जिसका नाम है who is the greatest. आज मैं काफ़ी दिनों बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, लेकिन अभी से आपको हमारे वीडियोस जो है रेगुलरली मिलते रहेंगे। मैं थोड़ा काम में बिजी था, इसके लिए वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था, लेकिन आज से आपको वीडियोस मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। सारी क्लास के 6th, 7th, 9th, 10th, 8th भी मैं ट्राई करूँगा 8th standard का कराने का, अगर हुआ तो वो भी कराऊंगा। ओके, तो लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन, अगर वहां नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है आपको, who is the greatest. Greatest मतलब क्या, महान। हु मतलब क्या, कौन, मतलब कि महान कौन है, कौन सबसे ज़्यादा ग्रेट है। मतलब यहाँ पे हमें एक स्टोरी दी गई है, एम्परर अकबर मतलब राजा अकबर, बीरबल और कुछ इंसिडेंट, कुछ घटना हुई है, तो उसको देखते हुए हमें ये बताना है कि कौन महान है, कौन ग्रेट है। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या है आपको, एम्परर अकबर और Akbar the Great is known as one of the greatest ruler in the world, not just because he had a vast empire, a very strong army, untold wealth, but because he was a good human being. देखो यहाँ पे एम्परर मतलब क्या, महाराजा, ग्रेट मतलब महान, नोन मतलब जाना जाना, और यहाँ रूलर मतलब क्या आप बोल सकते हो, रूलर मतलब कि शासक, राज करने वाला। ठीक है, और यहाँ पे देखो वास्ट मतलब क्या, बहुत ही बड़ा, एम्पायर मतलब राज्य, वेरी स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग मतलब क्या, बहुत ही मजबूत, ताकतवर, आर्मी मतलब क्या आप बोल सकते हो, सेना, अनटोल्ड वेल्थ मतलब कि बहुत ही ज्यादा आप बोल सकते हो खजाना। ठीक है, बहुत बड़ा खजाना। और यहाँ पे ह्यूमन बीइंग मतलब इंसान, गुड मतलब अच्छा। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो एम्परर अकबर, या तो आप बोल सकते हो जो महाराजा अकबर थे, या उनको और कौन से नाम से जाना जाता है, अकबर the great. क्या बोल रहे हैं कि ये दुनिया के सबसे ग्रेट मतलब सबसे महान रूलर थे, मतलब सबसे महान राजा थे। और ये सबसे महान राजा इसलिए माने जाते थे, क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि महाराजा अकबर, या तो उनको और कौन से नाम से जाना जाता था, अकबर the great. क्या बोल रहे हैं, ये दुनिया के एक बहुत ही महान राजा थे। और क्या बोल रहे हैं कि ये महान राजा सिर्फ अपने बड़े राज्य, ताकतवर सेना और बहुत बड़ा खजाना, ये सब के लिए सिर्फ ये महान राजा नहीं माने जाते थे, बल्कि ये एक अच्छे इंसान भी थे, इसलिए भी इनको एक महान राजा माना जाता था। ठीक है, he cared for his subjects. Cared मतलब क्या, ध्यान देना, मतलब उनकी देखभाल करना। सब्जेक्ट्स मतलब यहाँ पे क्या, मतलब कि जनता, ठीक है, लोग। तो क्या बोल रहे हैं, जो अकबर जो राजा थे वो अपनी जनता का भी ध्यान रखते थे, उनकी भी केयर करते थे। He had great respect for scholars, writers, poets and artist belonging to different religions. क्या बोल रहे हैं, देखो यहाँ पे रिस्पेक्ट मतलब क्या, सम्मान। स्कॉलर मतलब क्या, जो लोग पढ़े लिखे लोग रहते हैं, ठीक है, कोई भी फील्ड के। राइटर मतलब क्या, लेखक। पोएट मतलब क्या, कवि आप बोल सकते हो। आर्टिस्ट मतलब क्या, कलाकार। रिलीजन मतलब क्या, धर्म। क्या बोल रहे हैं कि उनके दिल में बहुत ही ज़्यादा सम्मान था किनके लिए, जो स्कॉलर्स रहते थे, जो राइटर मतलब जो लेखक रहते थे, और जो पोएट्स जो कवि रहते थे, और जो कलाकार, जो अलग अलग रिलीजन के अलग अलग धर्म के कलाकार, राइटर, स्कॉलर्स रहते थे, इन सारे लोगों के लिए अकबर जो थे इनके दिल में बहुत ज़्यादा सम्मान था। ये धर्म में भेदभाव नहीं करते थे, ठीक है। अब आगे क्या है, he was a patron of art and culture. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, तो पहले देखो यहाँ पे पैट्रन मतलब क्या, मतलब कि बढ़ावा देना, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर मतलब कि कला और कृति बोल सकते हो। क्या बोल रहे हैं, जो ये अकबर थे ये कला और कृति को पैटर्न मतलब इनको ये सब चीज़ों को ये बढ़ावा देते थे, ठीक है। The nine gems और नौ रत्नास in his court were famous. क्या बोल रहे हैं कि जो 9 जेम्स या कि 9 रत्नास को, 9 जेम्स जिनको एक और नाम से जाना जाता है नौ रत्नास, वो उनके दरबार के बहुत ही ज़्यादा फेमस थे, जिनमें से आपको मालूम होगा बीरबल भी जिनमें से एक है, बीरबल का नाम आपने सुना होगा। तो वैसे ही उनके दरबार में 9 लोग थे टोटल, जिनसे अकबर राय मशवरा ये सब लेते थे। Many people believe that one of these 9 gems Birbal, sorry, many people believe that of these 9 gems Birbal was closest to the emperor's heart. देखो बिलीव मतलब क्या, विश्वास करना, क्लोजेस्ट मतलब क्या, सबसे करीब, एम्परर मतलब महाराजा, हार्ट मतलब दिल। यहाँ पे क्या बोले कि बहुत से लोग ये विश्वास करते हैं, ये मानते हैं कि जो 9 जेम्स है, जो 9 लोग थे, इनमें से जो बीरबल थे, ये महाराजा जो थे अकबर, उनके दिल के सबसे करीब थे, ठीक है। अब देखो आगे आपको क्या है, Akbar love to pose interesting questions और problems in his court and Birbal never failed to come up with an equally interesting answer. देखो लव मतलब क्या, अब उसको बहुत पसंद होना, दिलचस्प, इंटरेस्टिंग मतलब मज़ेदार, ठीक है। क्वेश्चन मतलब सवाल, कोर्ट मतलब दरबार, नेवर मतलब कभी नहीं, इक्वली मतलब बराबर, आंसर मतलब जवाब, इंटरेस्टिंग मतलब क्या बोल सकते हो, मज़ेदार। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं कि जो अकबर थे उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद था, उन्हें बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता था जब वो कोई इंटरेस्टिंग मतलब मज़ेदार क्वेश्चन या प्रॉब्लम अपने दरबार में रखते थे, और उस सवाल या प्रॉब्लम का बीरबल कभी भी फेल नहीं होता था एक मज़ेदार जवाब देने में, ठीक है। जैसा मज़ेदार सवाल, जैसा इंटरेस्टिंग सवाल अकबर वहाँ पे रखते थे अपने दरबार में, वैसा ही इंटरेस्टिंग जवाब बीरबल उनको देता था, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो, ये हमारे राजा अकबर, महाराजा अकबर, और यहाँ पे देख सकते हो आप ये है बीरबल, ठीक है। अब चलो आगे देखते हैं, अभी आगे क्या है।
Sorry, we don't know whether all the Akbar and Birbal stories that we hear today have any basis in history. देखो, नो मतलब जानना, स्टोरी मतलब कहानी, टुडे मतलब आज, हिस्ट्री मतलब इतिहास। क्या बोल रहे हैं कि हमें ये पता नहीं है कि जो अकबर और बीरबल की कहानियां हम आज सुनते हैं क्या वो सच में मतलब इतिहास में हुई थी ऐसी, पास्ट में वो सब घटना हुई है या नहीं, वो हमें नहीं पता है। ये सब कहानियां लोग बोलते आ रहे हैं तो हम सुनते आ रहे हैं, ठीक है। They have been handed down over generations mainly by word of mouth. क्या बोल रहे हैं? जनरेशन मतलब क्या? पीढ़ी। वर्ड मतलब क्या? शब्द। माउथ मतलब मुंह, ठीक है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो स्टोरीज है, जो कहानियां है, वो एक दूसरे को पीढ़ी दर पीढ़ी लोग एक दूसरे को बताते आ रहे हैं, तो एक दूसरे को ऐसे मालूम पड़ते जा रही है, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं कि हमें ये पता नहीं है कि ये कहानी सच है या झूठ है, लोग बोलते आ रहे हैं कहानी तो लोगों को मालूम पड़ते आ रही है, ठीक है। अब आगे क्या, here are two of them. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे दो कहानी जो अकबर और बीरबल के दरबार, जो अकबर और बीरबल के बीच में जो भी घटना होती थी उसके बारे में दो कहानी हमें नीचे दी गई है। तो देखते हैं क्या है। One day the emperor entered court with a very serious expression on his face. क्या बोल रहे हैं, एक दिन जो एम्परर, जो महाराजा अकबर थे, वो कोर्ट में एंटर हुए, बहुत ही ज़्यादा सीरियस, बहुत ही ज़्यादा गंभीर एक्सप्रेशन, मतलब कि अपना जो फेस था, चेहरा था, वो बहुत ही गंभीर तरीके से उन्होंने ऐसा बनाया कि वो बहुत ही ज़्यादा सीरियस है और वो अपने दरबार में आए। As soon as he was seated he said, I have a question for all of you. देखो क्या बोले, एज सून एज मतलब क्या, जैसे ही वो बैठे वैसे ही उन्होंने कहा कि मेरे पास आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है, एक सवाल है। तो देखते हैं वो सवाल क्या था। क्या सवाल है? What should be the punishment for someone who pulls my moustache. देखो पनिशमेंट मतलब क्या, सजा, समवन मतलब कोई, पुल मतलब खींचना, मस्टैच मतलब मूछ, ठीक है, ये मूछ को मुस्टैच बोलते हैं, दाढ़ी को बियर्ड बोलते हैं, मूछ को मुस्टैच बोलते हैं। देखो तो अकबर ने क्या पूछा, क्या पूछा कि अगर किसी ने मेरी मूछ को खींचा तो उसको मैं पनिशमेंट क्या दूं, उसकी पनिशमेंट, उसकी सजा क्या होनी चाहिए, ऐसा अकबर ने अपने दरबार में पूछा। The court was stunned. क्या बोले, जो कोर्ट, जो दरबार था वो एकदम स्टन्ड हो गया, मतलब एकदम सब लोग हक्का बक्का रह गए, एकदम चौंक गए। Pull the emperor's moustache, it was unheard of. क्या बोले, पुल मतलब खींचना, एम्परर मतलब महाराजा, मुस्टैच मतलब मूछ, अनहर्ड मतलब कि जो कभी सुना नहीं हो, जिस पर यकीन नहीं हो। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं, सब लोग एकदम हक्का बक्का हो गए, सब लोग बोले कि महाराजा की किसी ने मूछ खींचा, ये तो हमने कभी नहीं सोचा भी नहीं था, ये तो यकीन नहीं हो रहा है इस बात पे, ऐसा सब लोग बोलने लगे। अब आगे देखते हैं।
Flog him, give him 50 lashes of the whip, exclaimed one nobleman. देखो फ्लॉग हिम, फ्लॉग हिम मतलब क्या, चाबुक से मारना, ठीक है। व्हिप मतलब क्या बोलते हैं, कोड़ा जो नहीं रहता है, कोड़ा जिससे घोड़े को ऐसे मारते हैं चलाने के लिए वो, ठीक है, आपको मालूम होगा, चाबुक, चाबुक जिसे बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं, जो वहाँ पे जो लोग थे उसमें से एक नोबल मैन ने, मतलब एक आदमी ने बोला, क्या बोला कि उसे चाबुक से मारो, उसे कोड़े 50 कोड़े मारो, ऐसा उसने राजा से बोला। That is not enough, put him in jail without food and water, said another. Enough मतलब काफ़ी, फूड मतलब आपको मालूम है खाना, वाटर मतलब पानी। यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं, तभी दूसरे आदमी ने बोला कि ये काफ़ी नहीं होगा, मतलब पहले आदमी ने क्या बोला था, चाबुक से मारो उसको, 50 कोड़े मारो, या तो दूसरे आदमी ने क्या बोला, ये काफ़ी नहीं होगा, उसे जेल में डाल दो बिना खाने और पानी के। ओके, देखो यहाँ पे आप देख सकते हो कैसे गुस्से में, देखो ये लोग, ये दरबार में एक आदमी है कैसे बोल रहा है कि कैसे महाराजा को, कैसे उसने महाराजा की मूछ खींचा, उसे मारो, चाबुक से मारो, जेल में डालो। देखो ऐसे ही सब लोग चिल्ला रहे थे। अब आगे देखते क्या है, whip him, beat him up, hang him, cut off his offending hands, the agitated courtiers began to cry out. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि अब सब लोग जो कोर्ट में थे सब लोग क्या बोले, व्हिप हिम मतलब उसे कोड़े से मारो, बीट हिम अप उसे मारो और मारो, हैंग हिम, और किसी एक ने बोला कि उसे लटका दो, मतलब फांसी पे लटका दो। किसी एक ने बोला cut off his offending hands, क्या बोल रहे, किसी एक ने बोला कि जिस हाथ ने ये गुनाह किया, मतलब जिस हाथ ने ऐसा पाप किया है राजा की मूछ खींचने का, उसका हाथ काट दो, ऐसा किसी ने बोला, ठीक है। और यहाँ पे क्या, agitated courtiers began to cry out. Agitated मतलब क्या, एकदम गुस्से में, ठीक है, या तो आप उत्तेजित ऐसा बोल सकते हो, ठीक है। कोर्टियर्स मतलब क्या, कोर्टियर मतलब दरबारी, ठीक है, दरबार। क्राई आउट मतलब क्या, चिल्लाना। क्या बोल रहे हैं कि ये सब बातें जो वहाँ पे गुस्से में उत्तेजित जो भी दरबार में थे, जो दरबारी थे, वो लोग चिल्लाने लगे कि उसे कोड़े से मारो, उसे मारते रहो, उसको फांसी पे लटका दो, उसके हाथ काट दो, ये सब लोग चिल्ला रहे थे। लेकिन देखो आगे क्या है, ओनली बीरबल वाज साइलेंट। क्या बोले, सिर्फ बीरबल साइलेंट थे, चुपचाप थे। He was even smiling a little. क्या बोले कि जो बीरबल थे चुपचाप थे, सिर्फ चुपचाप नहीं थे बल्कि वो थोड़ा स्माइल कर रहे थे, हंस भी रहे थे। What do you say Birbal, what is your opinion. तभी देखो राजा ने बीरबल से क्या बोला कि बीरबल तुम क्या बोलते हो, तुम्हारा इस बात पे क्या ओपिनियन है, तुम्हारी क्या राय है। देखते हैं बीरबल क्या बोलेंगे। अब देखो यहाँ पे बीरबल क्या बोल रहे हैं, ये हमारे Birbal, in my opinion O giver of peace to the world, the offender should be given his favourite sweetmeats. देखो ओपिनियन मतलब क्या, आप उसको राय।
पीस मतलब क्या आपको मालूम है, पीस मतलब शांति, ठीक है। वर्ल्ड मतलब दुनिया, आपको मालूम है। ऑफेंडर मतलब क्या, जिसने पाप किया हो, जिसने कोई क्राइम किया हो, ठीक है। फेवरेट मतलब क्या, पसंदीदा। और स्वीट मीट मतलब क्या, मिठाई। तो देखो बीरबल ने क्या बोला, बीरबल ने पहले राजा की तारीफ करते हुए बोला, क्या बोला कि ओ महाराज, इस दुनिया में शांति बनाए रखने वाले महाराज, मेरी राय में उस ऑफेंडर को, उस पापी को या उस क्रिमिनल को उसकी फेवरेट मिठाई दी जानी चाहिए। ओके, अब आगे क्या है, Raja Birbal, are you out of your mind, give sweetmeats for such a grave offence, the courtiers began to say. तब देखो जो कोर्टियर्स, जो दरबारी थे वहां पे, वो लोग क्या बोलने लगे कि राजा बीरबल, क्या आप पागल हो गए हो, उस इंसान को मिठाई दी जाए जिसने इतना खतरनाक पाप किया हो, मतलब कि राजा की मूछ खींच के जिसने इतना खतरनाक पाप किया हो उसको मिठाई दी जाए, उसकी फेवरेट, उसकी पसंदीदा मिठाई दी जाए। तब देखो आगे क्या है, Birbal smiled and offered an explanation. क्या बोल रहे, जो बीरबल थे वो स्माइल के, वो हंसे और उन्होंने एक एक्सप्लेनेशन, जो बात उन्होंने बोला था उसको एक्सप्लेन करने के लिए बोला कि मैंने अगर ऐसा बोला है तो मैं किसी वजह से बोल रहा हूं। क्या है, yes, who would be so bold as to pull the emperor's mustache, only his own grandson. तब देखो बीरबल ने क्या बोला कि मैंने ऐसा क्यों बोला है कि ऐसा कौन होगा जो इतना बोल्ड हो, मतलब कि जो इतना साहसी हो कि वो राजा की मुस्टैच, मूछ खींचे। ऐसा एक ही इंसान हो सकता है, वो है राजा का खुद ग्रैंडसन, राजा के जो ग्रैंडसन थे, जो राजा के पोते थे वो, ठीक है। तो इसके लिए बीरबल ने बोला, देखो उन्होंने अपना दिमाग चलाया कि राजा की मूछ तो किसी में हिम्मत नहीं है कोई खींच सकता है, हाँ एक इंसान हो सकता है, राजा जी का ग्रैंडसन, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। When Akbar heard this, he burst out laughing because that is exactly what had happened in the morning. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, देखो हर्ड मतलब सुनना, burst out of laughing, burst out laughing मतलब जोर जोर से हंसना, ठीक है। हैपेंड मतलब होना, मॉर्निंग मतलब सुबह। क्या बोल रहे हैं कि जब राजा ने ये बात सुना बीरबल की, तब वो एकदम हंस पड़े, क्योंकि यही सेम चीज राजा के साथ मॉर्निंग में हुई थी, उनके ग्रैंडसन ने उनकी मूछ खींची थी। तो बीरबल ने एकदम सही बात बोली कि कौन इतना बहादुर होगा जो राजा की मूछ खींचेगा सिवाय उनके ग्रैंडसन के। तो सही बात निकली तो राजा हंसने लगे, ठीक है, अकबर। अब आगे क्या है, ऑन अनदर ओकेजन अकबर, देखो अब यहाँ पे हमारा एक घटना थी खत्म हो गई है, ठीक है। ये अब यहाँ से शुरू हो रही है दूसरी घटना, अब यहाँ से दूसरी स्टोरी शुरू हो रही है। तो यहाँ पर क्या हुआ अब देखते हैं।
अब कोई और मौके पर कोई और घटना हो रही है यहाँ पे, क्या है वो, on another occasion Akbar was relaxing with some of his courtiers. क्या बोले, एक और समय, एक और मौके पर अकबर अपने दरबारी लोग के साथ रिलैक्स कर रहे थे, मतलब आराम कर रहे थे, आराम से वो बैठे थे। A few of them thought this was a good opportunity to shower praise on the emperor and get some favours from him. क्या बोल रहे कि जो दरबारी थे उसमें से कुछ लोग ने ये सोचा कि ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी, मतलब बहुत ही अच्छा मौका होगा कि राजा की हम तारीफ करें, राजा की हम तारीफ करें और इनसे कुछ फेवर, मतलब कि इनसे कुछ हम इनाम में ले लें, ठीक है, उनकी तारीफ करके, उनकी प्रशंसा करके। They began to compete with each other in praising Akbar. क्या बोले कि वो लोग एक दूसरे से compete करने लगे, एक दूसरे से मुकाबला करने लगे अकबर की तारीफ करने में, ठीक है। You are the greatest of the kings. एक जन ने क्या बोला कि आप सारे राजा से महान हो, आप सबसे महान राजा हो। तभी दूसरे ने क्या बोला, you are the greatest of the kings और emperors that ever lived on the earth. तभी दूसरे दरबारी ने क्या बोला कि आप बहुत ही महान राजा हो, आप इस दुनिया के जितने भी राजा महाराजा आए हैं उन सबसे आप महान हो, ठीक है, मतलब अब तक के सबसे महान राजा हो, ऐसा एक और जन ने बोला। ओके, चलो आगे देखते हैं। अब यहां पर क्या है, अब और कोई क्या बोल रहे हैं देखो, you are the greatest of all people in heaven और अर्थ। एक और जन ने क्या बोला कि आप सबसे ज्यादा महान हो इस धरती पे, या तो अगर हम हेवन मतलब कि हेवन मतलब क्या, आप बोलते हो स्वर्ग, स्वर्ग और धरती के लोगों से भी आप महान हो, ये कुछ ज्यादा हो गया, लेकिन ऐसा एक दरबारी ने बोला, ठीक है। You are as great as God almighty. तो एक और जन ने क्या बोला कि आप भगवान जितने महान हो, ठीक है, गॉड मतलब क्या, भगवान, क्या बोले आप जो हमारे भगवान है उनके जितने महान हो, ठीक है। एक और, अभी एक और जन क्या बोलेंगे, you are greater than the God almighty. एक जन ने तो बोला था आप भगवान जितने महान हो, तो दूसरे जन ने देखो और क्या बोल दिया, सॉरी, दूसरे जन ने क्या बोला कि आप भगवान से भी महान हो, you are greater than the God almighty, मतलब कि आप भगवान से भी महान हो, ऐसे एक और जन ने बोला। अब देखो आगे क्या है, now Akbar was no fool. क्या बोले कि अभी अकबर तो कोई बेवकूफ इंसान नहीं था, फूल मतलब बेवकूफ, क्या बोले अकबर तो बेवकूफ नहीं थे। He did not care for false praise. क्या बोले कि उन्हें झूठी तारीफ तो पसंद नहीं थी। He stopped the courtiers and asked, do you all believe so. देखो क्या बोले, उन्होंने दरबारी लोग को रोका और पूछा क्या तुम लोग ये सारी बातों पर विश्वास करते हो जो तुम लोग बोल रहे हो मेरे बारे में। तब दरबारी लोग ने क्या बोला, yes they answered in one voice. क्या बोले कि सारे दरबारी जो थे वहां पे वो लोग एक आवाज में बोले हाँ राजा जी, हम इस बात पर यकीन करते हैं, विश्वास करते हैं। आगे क्या है, All right, then prove it to me. राजा ने क्या बोला, चलो ठीक है, अब ये बात प्रूव करो, ये बात साबित करो कि तुम लोग ऐसा मानते हो कि मैं भगवान से महान हूँ, भगवान जितना महान हूँ, धरती और स्वर्ग के लोगों से भी महान हूँ, ये प्रूव करके दिखाओ, मुझे साबित करके दिखाओ। आगे क्या है, tell me at least one thing that I can do but God almighty will not be able to do. Akbar ने क्या बोला कि मुझे एक कम से कम एटलीस्ट मतलब कम से कम एक ऐसी एक चीज बताओ जो मैं कर सकता हूं लेकिन जो गॉड है, जो भगवान है, वो नहीं कर सकते हैं। Otherwise you will all incur our loyal displeasure, you have till tomorrow morning to prove it. देखो यहाँ पे इनकर मतलब क्या, अपने ऊपर लेना, ठीक है। टुमारो मतलब कल, ठीक है, आने वाला कल। मॉर्निंग मतलब सुबह, प्रूव मतलब आपको बताया मैंने, साबित करना, ठीक है। राजा ने और क्या बोला कि अगर तुम लोग ऐसा नहीं बता पाए कि मैं कोई एक ऐसा काम जो मैं कर सकता हूँ भगवान नहीं कर सकते, अगर तुम लोग ऐसा नहीं बता पाए तो तुम सब लोगों के ऊपर जो शाही जो सज़ा रहती है, मतलब जो दरबार की सज़ा रहती है, वो तुम लोग को झेलना पड़ेगा। और तुम लोग के पास कल तक का समय है इस बात को साबित करने के लिए, इस बात को बताने के लिए। ओके, अब देखो यहाँ पे क्या है, Akbar then left the place without another look at the courtiers. क्या बोल रहे हैं, उसके बाद अकबर ने उस जगह को, उस दरबार को छोड़कर चले गए और उन्होंने घूमकर दरबारी लोग की तरफ देखा भी नहीं, वो सीधे चले गए। आगे क्या है, they were in a proper fix. क्या बोल रहे हैं कि अब वो जो सारे दरबारी थे वो बहुत ही ज़्यादा दुविधा में फंस गए, बहुत ज़्यादा मुश्किल में फंस गए। They thought and thought but couldn't think of any such thing. क्या बोले कि वो जो दरबारी लोग थे वो लोग सोचे और सोचे, सोचते रहे, लेकिन वो लोग ऐसी कोई भी चीज़, कोई भी बात नहीं सोच पाए कि जो राजा कर सके भगवान नहीं कर सके, ठीक है। In the end they went to Birbal. क्या बोले, आखिर में वो लोग बीरबल के पास गए। When Birbal heard their story he told them not to worry. क्या बोल रहे हैं कि जब ही बीरबल ने उनकी कहानी सुनी तो बीरबल ने उन लोगों को परेशान होने के लिए, वरी मतलब कि उन्हें चिंता करने के लिए मना किया कि चिंता मत करो, मैं सब संभाल लूंगा, ठीक है। बाकी क्या है, the next morning the court was full. क्या बोले, अगली सुबह जो कोर्ट था, जो दरबार था, वो पूरा भरा हुआ था। Everyone was curious to see what would happen next. क्या बोले कि सभी लोग एकदम क्यूरियस थे, एकदम उत्सुक थे ये जानने के लिए कि अब आगे क्या होगा। अब ये लोग कैसे बताएंगे कि राजा ऐसा काम जो राजा कर सकते हैं भगवान नहीं कर सकते। तो देखते हैं, क्या बोले यहाँ पर? Well said the emperor, have you found a good answer to my question. राजा ने क्या बोला कि अच्छा बताओ, क्या तुमने मेरे इस क्वेश्चन का, इस सवाल का कोई अच्छा सा जवाब सोचा या नहीं? और are you ready to leave the court forever. और राजा ने क्या बोला, या तुम लोग, अगर तुम लोग ने मेरे उस सवाल का जवाब नहीं सोचा, उस सवाल का जवाब नहीं लेके आए हो, तो तुम लोग रेडी हो जाओ इस कोर्ट को, इस दरबार को हमेशा, मतलब फॉर एवर मतलब हमेशा छोड़ने के लिए। Just then Birbal stepped forward and bowed low. क्या बोले कि तभी क्या हुआ, जो बीरबल थे वो स्टेप फॉरवर्ड मतलब कि आगे कदम बढ़ाया और वो सर झुकाए राजा के सामने। Please don't be angry with those who think you are the greatest. तब राजा ने, बीरबल ने क्या बोला कि प्लीज उन लोगों पर आप गुस्सा मत हो जो लोग ये सोच रहे हैं कि आप महान हो। There's certainly at least one thing that you can do but the God Almighty cannot. तो बीरबल ने क्या बोला कि एक ऐसी, कम से कम एक तो ऐसी पक्की एक काम है, एक ऐसा काम है जो आप कर सकते हो, लेकिन गॉड जो हमारे महान जो भगवान है वो नहीं कर सकते हैं। ठीक है। Akbar looked at Birbal thoughtfully and what is that one thing. क्या बोल रहे हैं कि अकबर बीरबल की तरफ ऐसे एक सोच में पड़े और देखने लगे और उन्होंने बीरबल से पूछा कि वो कौन सी चीज़ है, वो कौन सा काम है जो मैं कर सकता हूँ, भगवान नहीं कर सकते। देखते हैं क्या रहेगा। When you want to punish someone you can banish that person. क्या बोल रहे हैं बीरबल ने, क्या बोला कि अगर आपको किसी इंसान को पनिश करना हो, मतलब सजा देना हो, तो आप उस पर्सन को क्या कर देते हो, बैनिश कर देते हो, मतलब कि देश से निकाल देना, मतलब कि दरबार से निकाल देना आप बोल रहे हो हमेशा के लिए। You can throw him out of your kingdom. और अकबर क्या कर सकते हैं, उस इंसान को जिसको सजा देना चाहते हैं वो अपने राज्य से उसको बाहर फेंक देते हैं हमेशा के लिए। But God's kingdom extends everywhere. क्या बोले, लेकिन भगवान जो है उनका जो राज्य है वो हर तरफ, चारों तरफ फैला हुआ है। यही माना जाता है ना कि भगवान जो है, जो गॉड है, सारी चीज़ों को उन्होंने ही बनाया है। तो वो यहाँ पे बोले the almighty can not banish anyone from his kingdom. और बीरबल ने क्या बोला कि जो भगवान है, जो गॉड है, वो किसी को भी अपने राज्य से निकाल नहीं सकते। तो देखो ये एक बहुत ही अच्छा आंसर हुआ ना कि राजा का जो राज है अकबर का, वो तो बहुत ही लिमिटेड राज है, मतलब कि वो एक उनके राज्य की एक सीमा है कि यहाँ तक वो राज करते हैं, तो वो किसको भी चाहे अपने राज्य से बाहर निकाल देंगे सजा देके। लेकिन जो गॉड है, जो भगवान है, वो तो पूरा संसार उनका ही है, तो वो अगर किसी को निकालेंगे भी तो कहाँ निकालेंगे, वो नहीं निकाल सकते ना, क्योंकि हर एक पूरा संसार, पूरा जितना भी बड़ा राज्य हो, सब भगवान का है, सब गॉड का है। ठीक है। Akbar's face was lit up with a smile. That was very clever, Birbal. While showing how I have an advantage.
You have also shown that God is greater, I believe you. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो अकबर थे उनका चेहरा, अभी उनके चेहरे पे स्माइल आ गई, एक हंसी आ गई, और उन्होंने बीरबल से क्या बोला कि बीरबल तुमने बहुत ही ज़्यादा क्लेवर आंसर दिया, मतलब बहुत ही ज़्यादा आप बोल सकते हो समझदारी वाला आंसर दिया है। कैसे कि तुमने ये दिखाया कि कैसे मेरे पास एडवांटेज है कि मैं किसी को भी अपने राज्य से बाहर फेंक सकता हूँ, लेकिन तुमने उसके साथ साथ ये भी बता दिया कि जो भगवान है वो मुझसे महान है, मैं तुम्हारा विश्वास करता हूँ। जो तुमने आंसर दिया वो बिल्कुल सही है। Akbar was so pleased with the answer that he forgave the courtiers for their stupidity. क्या बोले कि जो अकबर थे उन्हें इतना ज़्यादा, जो बीरबल का जो आंसर था, जो जवाब था, वो इतना ज़्यादा पसंद आया कि उन्होंने जो भी दरबारी थे उनको फॉरगिव मतलब माफ़ कर दिया उनकी स्टूपिडिटी के लिए, उनकी बेवकूफ़ी के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर खत्म हो गया है। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ओके, आप इसे पढ़ लो और रिवाइज कर लो। अभी अगले चैप्टर में मैं आपको उसके क्वेश्चन आंसर देने वाला हूँ जो आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, तो आप जरूर देखना। तो मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.